हलो मेरे दोस्तों कैसे हैं आप मैं शेफ नितिन जैन एन जे सिंपली कुलिनरी में आपका स्वागत करता हूं तो चल दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए इंगीडियेंस नोट करिए और चलिए आज की रेस्पी की और आज जटपट से आटा चीज रोल बनाते हैं जिसक लिए 2 कप आटा लिया है इसको हम चानेंगे दोस्तों कोई भी जालेदार ब्रैड बनाने की लिए खमीर की जड़ुरत पड़ती है और बिना खमीर के ब्रैड नहीं बनती है खमीर जो है वो नेचुरल तरीके से भी बनता है और नेचुरल खमीर मिलाकर यह भी ब्रैड बन की जरूत नहीं है इसमें सारे बुने ऐले हुए हैं इसको मिक्स कर लेंगे अब ड्राइ इस्ट के अंदर एक चम्मा ज्राइस और एक चम्माचीनी को मिलाके उसमें हलका गुण-गुणा पानी डालेंगे जिससे कि आपका जो येस्ट है वह एक्टिव हो जाएगा इसको दस आज पर रख देंगे 15-20 मिंट के लिए अब ये आपका खमीर उठ गया है इस खमीर को आटे में मिलाएंगे दो चम्मच आपका गारलिक पटर जो बनाया है वो मिलाएंगे और पानी जो थोड़ा थंडा हो उसके साथ इसको आटा मलेंगे दोस्तो आज जो हम इतनी अच्छी खमीरी ब्रेड और जालेदार जो हलकी ब्रेड खाते हैं इसका इन्वेंशन आपको पता है 5000 साल पहले एजिप्शन के दौरा हुआ था पहले वो एक्सिडेंटली हुआ था लेकिन जब वो पता लगा तो उनको ये चमतकार से कम नहीं लग क्योंकि उनकी ब्रेड जो है वो बहुत हलकी और जालेदार आई अब इसको ढख करके रेस्ट देंगे 20 मिट के लिए आप 40 मिट देंगे तो और अच्छा आएगा अब ये रेस्ट देने के बाद इसको हम बेलेंगे पतला-पतला तो पहले जब खमीरी ब्रेड बनाते थे तो उसका स्टार या उसका खमीर खुदी प्रेड्यूस करते थे जैसे कि आपका जर्मणी में एक ब्रेड बनती है सौर्डो ब्रेड उसका खमीर उसी के स्टार से बनाते हुए रोटिट किया जाता है अब इसको बेलने के बाद इसकी कॉर्णर को बराबर कर लेंगे दो उ पहली बार कमर्शिल तोर पे खमीर को बेचने की जो प्रेकरिया है वो उनिसवी शतापदी में चालूई थी जो की खमीर बना करके बेचना एक बियर की ब्रीवर कमपनी से प्राप्त करके एक बेकर कमपनी ने अपनी ब्रेड को प्रेड्यूस किया था अब इसके अंदर चीज भरेंगे जैसा कि आपको बताया और इसको रोल करेंगे आप ध्यान पुर्वक वीडियो को देखिए उससाब से इसको फॉलो करिए तो फिर खमीर खरीत के जो ब्रेड बनाने की जो प्रिक्रिया थी उस प्रिक्रिया को डच प्रिक्रिया के नाम से जाना जाता है क्योंकि पहली बार उन्होंने ही कमर्शिल तोर पे इसको बेचने की प्रिक्रिया चालू करी थी जो की जर्मनी में बाद में फैलती गई वैसे भी जर्मन में जो ब्रेडो की वेराइटी और उनके जो फ्लार हैं जो उनके आटे हैं उनकी वेराइटी बहुत ज़ादा होती है और वो विश्व में विख्यात है अब ये रोल बनाने के बाद इसके उपर हमने गार्लिक और अनियन का जो बटर बनाया हुआ है वो इसके उपर लगाएंगे इसको आदा घंटे दुबारा हम प्रूव करेंगे और उसके बाद इसको हम बेक करेंगे बेक करने के लिए 180 डिग्री पे आप 15 मिनिट के लिए बेक कर सकते हैं 12 से 15 मिनिट में आप देखिएगा आपका ये बेक होके निकल जाएगा जो बेकिंग ट्रे है उसको भी आप ग्रीस कर लिजेगा और अगर आपका ओवन नहीं है तो आप बगोने में स्टैंड लगा करके उसको प्री हीट करके और उसके उपर ट्रे लगा करके उसको ढख करके आप पका सकते हैं सूप की हीट में दोस्तों आपकी आटा चीजी ट्विस्ट त्यार है इसको आप सूप के साथ करी के साथ तरी के साथ खा सकते हैं दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपको मेरा मेरे अगले वीडियो के अलर्ट के लिए मैं शेफ नितिन जैन एन जे सिंपली कुलिनरी में आपका स्वागत करता हूं और अब आपसे मैं मिलूंगा मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद N.J. Spend less, eat best See it, try it, make it, serve it See it, try it, make it, serve it See it, try it, make it, serve it